हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं नोनी जूस के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नोनी जूस क्या होता है, कहां से इसको लिया जाता है, इससे आपको क्या-क्या health benefits मिलते हैं, कौन-कौन से प्रोबेबल नुकसान इससे आपको हो सकते हैं और अगर आप इसको लेते हैं तो कितनी डोज में इसको आपको लेना चाहिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं नोनी जूस के बारे में जानने के लिए, इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी सेहत को इम्प्रूव करने के लिए, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, नोनी एक tropical fruit है जो कि मोरिंडा सिट्रीफोलिया नाम के एक ट्री के अंदर पैदा होता है। इसका जो साइज़ है करीब करीब आम के साइज़ के बराबर होता है, लेकिन टेस्ट में ये बहुत ही ज़्यादा कड़वा होता है। नोनी का आमतौर पे जूस इस्तेमाल किया जाता है और इसके जूस के अंदर बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए अच्छे होते हैं। नोनी का सबसे पहला फ़ायदा जो आपकी सेहत के लिए आपको मिलता है वो ये कि जिन लोगों को अर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है उनको जॉइंट पेन रिलीव करने में ये काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है। नोनी जूस के अंदर बहुत सारे ऐसे चीज़ें पाई जाती हैं जो कि जॉइंट के अंदर जो इन्फ्लामेशन और डैमेज हो जाता है अर्थराइटिस के कारण से, उसको रिपेयर करने का काम करती हैं। और इसके साथ साथ एंटी इन्फ्लामेटरी भी ये होता है, तो वहाँ पर सूजन कम करके आपके दर्द को कम करने में मदद करता है। इसके साथ साथ जिन लोगों को गाउट होता है उनको भी नोनी जूस इस्तेमाल करने से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। गाउट भी एक तरह का अर्थराइटिस ही है। इसके अंदर आपके ब्लड के अंदर यूरिक एसिड बढ़ जाता है और यूरिक एसिड के जो क्रिस्टल्स हैं वो आपके जॉइंट्स में जमा होकर वहाँ पे पेन और इन्फ्लामेशन पैदा करते हैं, सूजन भी आपको हो जाती है। नोनी जूस को अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से ये आपके ब्लड के अंदर बढ़े हुए यूरिक एसिड को कम करता है और आपको गाउट के कारण से जो पेन होता है उसको कम करने में मदद करता है। इसके अलावा नोनी जूस आपके अंदर एनर्जी के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, आपका स्टेमिना इंप्रूव करता है और फिजिकल एंड्योरेंस आपकी बढ़ा देता है। नोनी जूस को इस्तेमाल करने से आपके शरीर के अंदर कमजोरी दूर होती है और आपकी इम्यूनिटी भी एनहांस होती है। ये आपकी स्किन हेल्थ को भी इंप्रूव करता है, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और उसको ज़्यादा जवान बनाए रखता है। नोनी जूस को आप दोस्तों इंटरनली तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं, उससे तो आपकी स्किन हेल्थ इंप्रूव होती ही है, लेकिन इसको आप एक्सटर्नली भी लगा सकते हैं अपने फेस के ऊपर। अगर आप एक्सटर्नली इसको लगाएंगे तो उससे भी आपकी स्किन हेल्दी बनती है और ज़्यादा अच्छी तरह से मॉइस्चराइज्ड रहती है। फाइन लाइंस और रिंकल्स वगैरह जो आपके फेस के ऊपर हो जाती हैं वो भी कम होने लगती हैं। नोनी जूस के अंदर सेलेनियम और विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है और ये दोनों ही चीज़ें एंटी एजिंग फैक्टर होती हैं, यानी बढ़ती उम्र के कारण से हमारी स्किन के अंदर जो झुर्रियाँ, फाइन लाइंस या रिंकल्स वगैरह हो जाती हैं या हमारी स्किन लटकने लगती है, कोलेजन कम होने लगता है, उसको इम्प्रूव करने के लिए ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया काम करती हैं। तो अगर आपकी बढ़ती उम्र के कारण से स्किन अनहेल्दी लगने लगी है, उसके अंदर झाइयाँ या झुर्रियाँ होने लगी हैं, तो उस केस में भी आप नोनी जूस को इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी स्किन हेल्थ काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी इसके इस्तेमाल करने से। नोनी जूस को इस्तेमाल करने का एक बहुत ही यूनिक फ़ायदा भी है और वो ये कि जो लोग स्मोकर्स होते हैं, यानी जो लोग स्मोकिंग करते हैं, उन लोगों के अंदर स्मोकिंग की वजह से होने वाले जो डैमेजेस हैं, जो नुकसान है बॉडी के अंदर, उनको ये कम कर देता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आप खूब सारी स्मोकिंग भी करते रहें और साथ में आप नोनी जूस को भी इस्तेमाल करते रहें, इस उम्मीद में कि इससे आपको यानी जो स्मोकिंग से नुकसान होने वाले थे वो नहीं होंगे। ऑफ कोर्स होंगे। स्मोकिंग के नुकसानों को रोकने के लिए, उसके डैमेजेस को कम करने के लिए बेस्ट तरीका यही है कि आप स्मोकिंग को बिल्कुल क्विट कर दें। लेकिन अगर आप स्मोकिंग को क्विट नहीं कर सकते हैं, आप स्मोकिंग करते ही हैं और उसके साथ में आप नोनी जूस लेना इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, तो उसकी वजह से आप इसके साइड इफ़ेक्ट्स से, स्मोकिंग के नुकसानों से कुछ हद तक अपने आप को बचा सकते हैं। डोजेज की अगर हम बात करें तो नोनी जूस की कोई भी रिकमेंडेड डेली डोजेज नहीं होती है, यानी ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको इतना ही लेना है या इससे ज़्यादा या कम नहीं लेना है। स्टडीज़ की अगर मैं बात करूं तो रोज़ाना अगर आप 30 एम एल से लेके साढ़े सात सौ एम एल तक भी नोनी जूस इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको कोई भी नुकसान नहीं होता है। वैसे जो भी आप प्रोडक्ट लेते हैं, जो भी ब्रांड आप नोनी जूस का लेते हैं, उस पर आमतौर पे डोजेज लिखी रहती है, तो ज़्यादा बेहतर यह है कि आप जो भी ब्रांड ले रहे हैं उस ब्रांड की रिकमेंडेड डोजेज के हिसाब से आप इसको इस्तेमाल करें, तो उससे आप मेक श्योर कर पाएंगे कि कोई साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह इससे आपको नहीं होंगे। अब बात करते हैं नोनी जूस के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो वैसे तो नोनी जूस काफ़ी ज़्यादा सेफ़ होता है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ स्टडीज़ में कुछ एक बातें हैं जो कि सामने आई हैं, जो कि आपको बताना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ स्टडीज़ में ये देखा गया कि नोनी जूस को इस्तेमाल करने से आपके लिवर के अंदर प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती हैं, आपके लिवर को ये डैमेज कर सकता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा रेयर साइड इफ़ेक्ट है। इसके अलावा अगर आपको कोई किडनी डिजीज़ है तो उस केस में भी आपको नोनी जूस इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रहती है और उसकी दवाइयाँ वो लोग लेते हैं, या जो लोग खून को पतला करने वाली एंटीकोगुलेंट दवाइयाँ लेते हैं, ऐसे लोगों को भी नोनी जूस को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों, क्योंकि नोनी जूस जो होता है काफ़ी कड़वा होता है, तो कंपनीज़ इसको पैलेटेबल बनाने के लिए, यानी स्वाद इसका ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसके अंदर शुगर ऐड करती हैं और फ्लेवरिंग एजेंट्स भी ऐड कर देती हैं, जिसकी वजह से ये आपके अंदर डायबिटीज़ पैदा करने का कारण बन सकता है और आपके अंदर non alcoholic fatty liver disease, यानी फैटी लीवर, अगर आपको मैं मोटी मोटी भाषा में समझाऊं तो फैटी लीवर पैदा करने का कारण भी बन सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने आज कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। आपके अगर कुछ थॉट्स हैं, कुछ आप और जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। किस तरह की वीडियोस आप आने वाले समय में देखना चाहते हैं इसके बारे में भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके सभी कमेंट्स को पढ़ता हूं और कोशिश करता हूं कि उन कमेंट्स में से जो जो इनपुट्स मुझे मिल सकें या जो जो टॉपिक्स मैं आगे आने वाले टाइम में कवर कर सकूँ उनको कवर कर लूँ। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.